नमस्कार, प्रणाम, हर हर महादेव। मैं जीतू शुक्ला और आज बहुत ही खुशी की बात है कि हमारी फिल्म प्रेम रोगी की शूटिंग यहाँ पे हो रही है और यहाँ पे गाना संपन्न हुआ है। हमारे जो कोरियोग्राफर हैं ज्ञान जी, जो कि हमारे पास में हैं, और हमारे हीरो आशीष सिंह बंटी, शिवम और हीरोइन सलोनी बिष्ट और हमारे प्रोड्यूसर नंदलाल R.Pandey जी, जो कि अभी हमारे जो चैनल के मालकिन हैं सिद्धि इंटरटेनमेंट के, वो भी हैं यहाँ पे, और शेखर जी जो प्रोडक्शन देख रहे हैं, और हमारे मित्र सोनू पांडे जी और सारे हमारे मित्र जितने भी हैं यहाँ पे, बहुत अच्छा लगा यहाँ पे। और आज जो है गाना जो है यहाँ पे पूरा हुआ है और साल के आखिरी में ये हमारी फिल्म का जो है गाना जो है कंप्लीट हुआ है। बहुत अच्छा लगा मिर्ज़ापुर में, ये इतना सुंदर लोकेशन है यहाँ पे कि बहुत मज़ा आया।
मैं सबसे पहले तो धन्यवाद करना चाहूँगा हमारी ऑडियंस भोजपुरिया समाज को हम प्रणाम करना चाहेंगे। और आ, मैं बहुत खुश नसीब हूँ। मैं सबसे पहली बात तो हमारी प्रेम रोगी टीम को मैं आ, शुक्रिया और धन्यवाद करना चाहूँगा कि उन्होंने हमें इतने प्यारे से घर में निमंत्रण दिया, हमारे डायरेक्टर, हमारे प्रोड्यूसर्स का, और हमारे सारे टेक्नीशियन ने हमें प्यार दिया। और आज मुझे इतनी खुशी है कि महीने का, साल का लास्ट दिन है आज, और आज मेरे आठ गाने कंप्लीट हुए हैं और बहुत ही अच्छी तरह से पिक्चराइजेशन हुए हैं, बहुत कोऑपरेट मिला सारे टेक्नीशियन का, और जिसमें हमारे हीरो हैं, हीरोइन हैं, सभी ने बहुत कोऑपरेट किया। नहीं तो शायद ये चार या पाँच दिन में आठ गाने कंप्लीट होना मेरे लिए, मेरे बस का नहीं था। तो ये सबका साथ था, सपोर्ट था, तो ये आठ गाने आज कंप्लीट हो रहे हैं साल के लास्ट दिन में। तो मैं सबसे इतना ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा हमारी ऑडियंस को कि प्लीज़ आप लोग हमें बहुत प्यार देते हो और देते चले आ रहे हैं, करीबन 200-250 फिल्मों में देते रहे हैं और देते आए हैं हमारी माताएं बहनें। और अब बैक टू बैक जो भी फिल्में चल रही मेरी, आप माँ बहन भाभी भाई हर इंसान बैठ के आराम से टीवी में इंटरटेनमेंट पिक्चर में कर सकते हैं, क्योंकि कोई फिल्मों में अब कोई गंदगी नहीं है, कोई अश्लीलता नहीं है, एक ट्रेजिडी है फिल्मों में, एक ड्रामा है फैमिली, तो इस तरह से सारी फिल्में बन रही हैं। और ये फिल्म कुछ और, और हटके मिली मुझे, तो हर फिल्में मुझे हटके मिलती जा रही हैं, तो इसका हम आभारी हूँ उस ईश्वर का, उस महादेव का और हमारी सारी ऑडियंस का। बाकी आ, लंबी कहानी तो बहुत सारी है। आ, शुक्रिया आ, प्रेम आ, रोगी टीम को मैं धन्यवाद करना चाहूँगा और दुआ करता हूँ कि ये जिस तरह से प्रेम रोगी बनी है, ये आगे बढ़ती रहे, चढ़ती रहे, लेकिन इसमें सबसे पहला हाथ होगा वो आप लोग का होगा, क्योंकि आप लोग के आशीर्वाद के बिना हम लोग कहीं नहीं जा सकते हैं। आप लोग का प्यार की हमें सख्त आवश्यकता है, तो प्लीज़ हमें अपना प्यार दीजिए और हमारी सारी टीम को प्यार दीजिए। इस प्रेम प्रेम रोगी को ज़रूर प्यार दीजिएगा। दोनों हीरो आ, मेरे लिए फर्स्ट टाइम काम किया, अब ये तो हीरो ही बता सकते हैं कि मैं उनके लिए कैसा लगा।
चैनल को देख रहे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं शिवम गौड़ एक्टर। ये मेरी पिक्चर प्रेम रोगी जो है मिर्ज़ापुर में खुटाहा गांव खुटाहा गांव में शूट हो रही है, जो कि यहाँ का बहुत अच्छा कोऑपरेशन मिल रहा है, लोगों का सपोर्ट मिल रहा है और प्यार मिल रहा है। मैं चाहूँगा कि आगे भी कभी मैं फिल्म अगर करूँ मिर्ज़ापुर में तो इसी ऐसी लोकेशंस पे करूँ, क्योंकि इन लोगों का जो सपोर्ट है ना वो हम आर्टिस्टों को बहुत ऊपर पहुँचा देता है। और जैसे कि बताना चाहें, बताया सर ने कि प्रेम रोगी पिक्चर की शूटिंग हो रही है, जो कि सिद्धि इंटरटेनमेंट बैनर तले बन रही है और जिसके प्रोड्यूसर हैं हमारे नंदलाल R.Pandey जी, डायरेक्टर हैं अकील हैदर जी, डीओपी हैं रोहित एवले और इसमें हीरो में मैं हूँ शिवम गौड़, आशीष सिंह बंटी जी हैं, हीरोइन में सलोनी जी हैं, सलोनी बिष्ट जी, शाइना जी हैं और भी बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं इसमें। और अपने मेन विलन में है जीतू शुक्ला जी, जिनकी एक्टिंग को की बात की जाए तो विलन रियल लाइफ में भी लगते हैं और भाई फिल्म में तो बात ही अलग है, <laughs> उसके लिए तो कुछ कहा ही नहीं जा सकता। रियल लाइफ में इन्होंने मेरे साथ खलनायकी में सिर्फ इतना करा है कि सिर्फ प्यार से बोलते हैं बाबू संभल जा वरना अच्छा नहीं होगा, और उनका वो बोलना ही मुझे लगता है कि नहीं भाई अब अभी ऐसे बोलना है तो फिर ये जब करेक्टर में आएंगे तो धो देंगे फिर। नहीं, ये सलाह देते हैं, सलाह के साथ साथ धमकी भी होती है, उसको समझना वाले के ऊपर है कैसे समझता है। जैसा कि आप देख रहे होंगे ये हालत जो मेरी बनी है इस टाइम, ये भी इसी विलन का ही कमाल है। है तो भाई इनसे थोड़ा सा बच के रहना होगा सभी लोगों को। मैं दर्शकों से बोलना चाहूँगा, वैसे ये रियल लाइफ में बहुत ही अच्छा इनका नेचर है, बहुत सपोर्टिव हैं, हर तरीके से लोगों का सपोर्ट करते हैं, इनसे जो भी पॉसिबिलिटीज़ होती हैं। और हमारी को एक्ट्रेस जो है सलोनी बिष्ट जी, वे भी बहुत अच्छी सपोर्टिव एक्ट्रेस हैं और इनका काम मैं फर्स्ट टाइम मेरी इनके साथ फिल्म है, लेकिन वाकई बहुत उम्दा काम है इनका। जो कैरेक्टर में घुसती हैं ना तो लगता है कि हाँ भाई रियल लाइफ में भी ऐसे ही करेंगे, बट ये रियल लाइफ में बहुत चुलबुली टाइप की है। तो इसी तरह प्रेम रोगी पिक्चर का नाम है और इस पिक्चर में क्या है कि भाई एक प्रेम को दर्शाया गया है। प्रेम कई तरीके का होता है, माँ बाप का होता है, भाई बहन का होता है, सब तरीके का होता है। और इसकी कहानी जो लिखी गई है वो अलग ही लिखी गई है और शायद ये भोजपुरी में एक नई कहानी होगी और नए तरीके से दिखेगी। और ये मैं दावा करता हूँ कि जो भी ऑडियंस इस पिक्चर को देखने जाएगी वो रो के ही बाहर निकलेगी, क्योंकि इसमें मतलब ये समझिए पूरी यूनिट की जान लगी हुई है इस पिक्चर। तो इसी तरीके से चल रहा है और मेरा कैरेक्टर आप देख ही रहे हैं कि मैं कैसे प्रेम रोगी बना बैठा ही हुआ हूँ। अभी अभी मैं आप लोग की मुलाकात कराना चाहूँगा हमारी फिल्म के एक और हीरो से, जिनका नाम आशीष सिंह बंटी।
प्रणाम, नमस्कार। मैं अभिनेता आशीष सिंह बंटी।
अभी हम लोग प्रेम रोगी के सेट पे हैं जिसके प्रोड्यूसर हैं नंदलाल R.Pandey जी और सिद्धि इंटरटेनमेंट वर्ल्ड बैनर तले बन रही है फिल्म और बहुत अच्छे से शूट हो रहा है। मिर्ज़ापुर में हम लोग शूट कर रहे हैं और इसमें बहुत ही अच्छे अच्छे कलाकार सारे अपने भाई हैं, जीतू शुक्ला जी हैं, शिवम गौर जी हैं, सलोनी बिष्ट जी हैं, हमारे डांस मास्टर ज्ञान सिंह जी हैं, डायरेक्टर अकील हैदर जी हैं और डीओपी रोहित एवले, उनका थोड़ा टाइटल थोड़ा टेढ़ा है और बहुत अच्छे से शूट हो रहा है फिल्म, बहुत ही अच्छे ढंग से। तो बस ऐसे ही शूट कंप्लीट हो जाए। आज थर्टी फर्स्ट है और आज रात में कुछ यहीं पे हम लोग सेलिब्रेट करेंगे सेट पे ही, क्योंकि लेट नाइट तक शूट होगा। और हाँ जी, आज सारा का सारा जो सहयोग है वो प्रोड्यूसर साहब की तरफ से ही है।
और प्रोड्यूसर साहब का इसमें बहुत सहयोग रहेगा। आज उन्होंने पार्टी देने का वादा किया है पैसे का।
इसमें ये त्रिकोणीय प्रेम कथा के तौर पे और दरअसल में अब कहानी का जो थीम है उसको मैं उजागर नहीं कर सकता।
अब मैं आपको परिचय कराता हूँ हमारे प्रोड्यूसर नंदलाल R.Pandey जी, जो कि सिद्धि इंटरटेनमेंट वर्ल्ड के मालिक हैं और सिद्धि जी यहाँ बैठी हैं और हमारे जो है प्रोडक्शन जो कंट्रोल कर रहे हैं शेखर जी हैं। तो मैं चाहूँगा कि दो शब्द पांडे जी, हमारे नंदलाल R.Pandey जी कुछ बताएं।
सबसे पहले हर हर महादेव। और मैं सिद्धि एंटरटेनमेंट वर्ल्ड के मालिक नंदलाल R.Pandey जी और हमारी जो इतनी टीम है बहुत काफ़ी सपोर्ट कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा तो हमारे ईश्वर भाई बेचारे इतने सम अच्छे हैं, चाय कॉफ़ी एकदम बराबर बेचारे पिला रहे हैं सबको। और इन लोग हमको बहुत अच्छे लगे। हमारी जितनी टीम है हमको करीब करीब बहुत अच्छे लगे और सब कॉपरेट कर रहे हैं हमको। बस इतना ही मैं कहना चाह रहा हूँ। मैसेज बहुत अच्छा जाएगा क्योंकि फिल्म ही हमारी बहुत अच्छी है।
देखिए, प्रेम रोगी एक ऐसी फिल्म है, साफ सुथरी और पारिवारिक फिल्म है, जो कि इसमें एक बाप जो है अपने बेटी को बहुत प्रेम करता है और बेटी भी अपने बाप को बहुत ही प्रेम करता है। लेकिन जब कभी भी, जब कभी बच्चे होते हैं अगर प्रेम को नहीं समझते हैं और वो गलत संग पकड़ लेंगे, गलत लाइन में चले जाएंगे और गलत प्रेम पकड़ेंगे अगर घर से बाहर जाके, तो वो प्रेम रोगी बनते हैं। तो प्रेम रोगी जो है एक बहुत पारिवारिक फिल्म है, जो कि आप जैसे कि नाम से ही आप समझ गए होंगे। प्यार जो माँ बाप देते हैं उससे ज़्यादा प्यार कोई दुनिया में देने वाला होता नहीं है।
तो इसलिए कभी भी ध्यान देना है कि प्यार करो लेकिन संभल के करो और माँ बाप का ध्यान दो। माँ बाप अगर हैं तो बच्चे भी अच्छे होंगे, तो अच्छे संस्कार अगर लेना है तो माँ बाप का आपको बहुत बहुत ध्यान देना पड़ेगा। मैं ये कहना चाहूँगा कि बहुत अच्छी बात है और विशेष thanks बोलना चाहूँगा हमारे नंदलाल R.Pandey जी को कि एक साफ़ सुथरी छवि की फिल्म बन रही है जो कि पारिवारिक है, माँ बहन बेटी सारे लोग देख सकते हैं एक साथ में एक सिनेमा हॉल में, जो बहुत सारी परंपरा को तोड़ेगी ये फिल्म। क्योंकि ब- अभी बहुत सारे बोलते हैं कि बलगट्टी है इसलिए भोजपुरी फिल्में नहीं देखना चाहिए, तो इसमें ऐसा है वैसा, ये ये सारी प्रथा को तोड़ते हुए एक साफ़ सुथरी फिल्म बन रही है हमारी प्रेम रोगी। तो बहुत अच्छा लगा, यहाँ का लोकेशन अच्छा है, आर्टिस्ट बहुत अच्छे हैं, सारे हीरो हीरोइन से लेके प्रोड्यूसर से लेके हमारे जितने भी टेक्नीशियन हैं, हमारे स्पॉट से लेके हमारे लाइट मैन से लेके कैमरा मैन से लेके सारे लोग बहुत ही बढ़िया हैं, बहुत मज़ा आ रहा है काम करने में। और सबसे खुशी की बात है कि माँ विंध्यवासिनी के आशीर्वाद से उनके ही धाम में यहाँ हम लोग शूटिंग कर रहे हैं। माँ गंगा जी का आशीर्वाद है और साल का आखिरी दिन चल रहा है जो कि थर्टी फर्स्ट हम लोग बोलते हैं थर्टी फर्स्ट, तो हम वो आज यहाँ पर गाना भी ख़त्म किए हैं, तो बहुत ही बहुत ही मज़ा आ रहा है यहाँ पे।
दर्शकों से मैं यही कहना चाहूँगा कि हमारी पिक्चर देखे जाके, और पिक्चर हमारी बहुत साफ़ सुथरी है। और
और यही साफ़ सुथरी फिल्म है। और प्लीज़ प्लीज़ रिक्वेस्ट है सारे लोगों से, सारे दर्शक हमारे जितने प्रिय मित्र भाई हैं, बहन हैं और बेटी हैं, सब फिल्म देखें और इसके अंदर जितनी अच्छाइयाँ हैं वो अच्छाइयाँ लें और जो बुराइयाँ अगर लगे वो बुराई हटाना है। और हम आपसे बात कराना चाहूँगा जो कि यहाँ के आ, हमारा प्रोडक्शन देख रहे हैं, प्रोडक्शन कंट्रोलर हमारे मेन जो है हमारे भाई शेखर जी, जो कि बहुत कम मुस्कुराते हैं, कभी कभी मुस्कुरा लेते हैं क्योंकि इनके पास इतना प्रेशर आता है कि मुस्कुराने का टाइम नहीं है। तो ये ब्लैक चश्मे में हमारे भाई शेखर जी कुछ दो शब्द बोलना चाहेंगे यहाँ के लोकेशन के बारे में, यहाँ के जनरेशन के बारे में और सारे एक्टर के बारे में। आप क्या कहेंगे भैया, बताइए थोड़ा सा।
शहर मिर्ज़ापुर में ग्राम खुटहा में ये शूटिंग चल रही है। हमारे श्री नंदलाल R.Pandey जी जो निर्माता हैं, जोरदार फिल्म पारिवारिक है ये, जो खुटहा ग्राम में शूटिंग चल रहा है। और बहुत सपोर्ट है हमारे खुटहा निवासी से कि बहुत हमारा सपोर्ट कर रहे हैं। और ये शेखर मिर्ज़ापुरी छोटा मोटा कलाकार भी है। इसमें मैं जो हमारे काली भाई है उसके राइट हैंड में विलन में मैं हूँ। और हमारे जो जीतू शुक्ला जी हैं जो एमएलए के रूप में आपको देंगे रोल। और बहुत जोरदार फिल्म है पारिवारिक, बहुत जोरदार धमाका होगा 2021 में। आप लोग सभी लोग मिर्ज़ापुर निवासी सभी लोग इस पारिवारिक पिक्चर भोजपुरी पिक्चर प्रेम रोगी को सुपरहिट बनाना है। जोरदार। जय माँ विंध्यवासिनी।
और एक बात और मैं आप लोग को बोलने जा रहा हूँ, साल हमारा ख़त्म हो रहा है लेकिन नए साल में हमारी दो फिल्में बन रही हैं। एक तो हम बनारस में शूटिंग करने जा रहे हैं, फिल्म का नाम होगा बलमा बनारस वाला।
जो कि टाइटल ही अपने आप में एक हिट है और हमारे पास टाइटल है और फिल्म हम यहाँ करने जा रहे हैं। और नेक्स्ट प्रोजेक्ट हम वापस करने आ रहे हैं जौनपुर में, जो का फिल्म का नाम होगा शूद्र। तो शूद्र राजकुमार फिल्म का नाम है। तो हम वो नेक्स्ट जो प्रोजेक्ट है हमारा, ये दोनों हमारे एक कंटिन्यू है। ये फिल्म ख़त्म होगा वैसे हमारा वापस चालू हो जाएगा। और करीब करीब सारे आर्टिस्ट होंगे, बहुत सारे बहुत सारे चेंज भी होंगे, ये टेक्नीशियन हमारे सारे रहेंगे। ये मुझे बहुत खुशी हो रही है कि टेक्नीशियन हमारे बहुत अच्छे हैं, जैसे लाइट वाले, कैमरा वाले, हमारे खाना बनाने वाले हमारे रवि भैया हैं, और सारे लोग बहुत बहुत अच्छे हैं। तो ये टेक्नीशियन हमारे रहेंगे सब। और हम नेक्स्ट प्रोजेक्ट के बारे में हम अभी सोच लिए हैं और अलाउंस अभी समझ लो अलाउंस कर ही दिए हैं। पंद्रह तारीख से शुरू होगा सिद्धि इंटरटेनमेंट के नाम पे। आप लोग का आशीर्वाद, माता रानी का, गंगा गंगा माई का और माँ विंध्यवासिनी का आशीर्वाद होगा तो बहुत जल्द जो है आ, हमारा शूटिंग चालू होगा। तो इसी के साथ में हम हैप्पी न्यू ईयर बोलते हैं। जैसे दो ट्वेंटी ट्वेंटी गई है हमारी, अभी अभी ट्वेंटी ट्वेंटी वन आने आने वाला है। तो हैप्पी ट्वेंटी वन हो। माँ माँ विंध्यवासिनी और माँ गंगा से आशीर्वाद लेना चाहूँगा, महादेव से आशीर्वाद लेना चाहूँगा कि माँ ये 2021 सारे लोगों के लिए एकदम बढ़िया हो और दुख को दूर करे, सुख को आरंभ और आशीर्वाद दे। बस इसी के साथ में हम अपना वाणी को विराम लगाते हुए नमस्कार। मैं जीतू शुक्ला। अगर कोई गलती हुआ रहेगा क्षमा करना। हर हर Mahadev, love you all.
Mahadev. Best.